Welcome to Spark Today News present Spark Talent Show. मैं पारुल डाभी आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आइए आज एक टैलेंटेड टैलेंट से आपको मिलवा आपके बारे में हमारे दर्शकों को बता देंगे?
Myself Abhishek Khaniya, I am a dancer and choreographer. I am a founder of Love To Dance Studio. Vadodara में ही Love To Dance स्टूडियो करके मेरा dance एकेडमी है। That's it.
अ, मैं एक और क्वेश्चन पूछूंगी कि जिस तरीके से ये कॉम्पिटिशन्स होते हैं, वहाँ पे आप ही बच्चों को लेके जाते हैं, आपके साथी होते हैं, कितने कॉम्पिटिशन्स विन हुए हैं आप अब तक?
कॉम्पिटिशन्स मैं as a personal dancer and choreographer अभी मैं बताऊँ तो मुझे याद नहीं कि कितने competition जीते हैं, पर जितने जीते उनसे ज़्यादा मैं हारा हूँ।
हम्म, हम्म, ओके।
<laughs> मैं, मैं जो सीखा हूँ वो मेरे, अ, फेल, फेलियर की वजह से सीखा हूँ।
<laughs> ओके।
एंड, uh, एक चीज़ मुझे बहुत जल्दी समझ में आ गई कि मैं dance मेरी खुशी के लिए करता हूँ।
ओके।
तो मुझे फर्स्ट प्राइज़ मिले, सेकंड मिले, थर्ड मिले, उससे ज़्यादा बेटर है कि मैं कहीं पे जाता हूँ तो बस वो स्टेज पे जब मैं परफॉर्म करूँ, वो परफॉर्मेंस मेरे लिए वहाँ पे मैं ज-, अ, मतलब वो हर एक मोमेंट में जीना चाहता हूँ।
हम्म। जी।
ए, मेरे, मेरा पर्पस थोड़ा अलग है कि मैं स्टेज पे जाता हूँ, ऐसा नहीं कि मेरा फर्स्ट नंबर आया, सेकंड इसका ये आया, ये वो आया, नहीं, वो मेरा पर्पस नहीं रहता। मेरा सबसे पहले पर्पस रहता है कि मैं जब मैं कोरियोग्राफी करता हूँ, मैं जो dance करता हूँ, मैं क्लास के अंदर होता हूँ या घर पे होता हूँ, वो जो मुझे म्यूज़िक के साथ अटैचमेंट होती है वो पाँच, पाँच हज़ार पब्लिक के सामने भी मुझे वो फील आना चाहिए।
फील आना चाहिए, जी। तो एज अ Choreographer और एज अ पर्सन आपका ये मानना है।
सो
जी, ओके।
यस, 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 मैं अपनी खुशी के लिए dance करता हूँ।
खुशी के लिए dance करते हैं।
यस, अ, आपने जो विनर की बात बोली तो वैसे competition सबसे पहला ब्रेक मुझे मिला था मेरे ही कॉलेज में।
हाँ। ओके।
सो दो तीन ही competition जो मैं, मुझे अभी याद है। सो, अ, एम एस में मैं पढ़ता, मैं पढ़ता था, बी एस सी कर रहा था।
हम्म। हम्म, हम्म।
सो वहाँ पे, अ, ऐसे यूथ फेस्ट होता है।
हम्म।
सो वहाँ पे मैंने पहले ही dance कोरियोग्राफी मैंने की थी और वहाँ पे परफॉर्मेंस किया था। और वो एक जब आप स्टार्ट करते हो एंड then आपको पहला ब्रेक जो मिलना चाहिए ना, वो एक मोटिवेशन मिलता है, तो वो वहाँ से मिला।
मोटिवेशन हम्म।
मैंने जैसे परफॉर्म किया, अभी भी मुझे याद है और वो हमेशा याद रहेगा कि वो जो पब्लिक चीयर्स कर रही थी एंड, uh, मेरा परफॉर्मेंस से बहुत खुश थे वो लोग।
हम्म।
तो वहाँ से मेरा स्टार्ट हुआ, वहाँ पे मैं विन हुआ। फिर एम एस यू का पूरा बहुत बड़ा एक फंक्शन होता है, सो वहाँ पे मैंने ट्राई किया, वहाँ पे मैं विन नहीं हुआ। उसके बाद सबसे बड़ा ब्रेक मेरी लाइफ में अभी तक कहा जाए तो वो ये है कि, अ, कोविड के टाइम पे हॉटस्टार पे एक शो आया था, ऑनलाइन शो आया था, होम Dancer करके।
हम्म। ओके। ओके। हम्म।
सो उनकी सीज़न वन में एपिसोड नाइन का मैं फर्स्ट विनर रहा था, जो ऑल ओवर इंडिया में होता था, जिनके होस्ट जैकलिन फर्नांडिस थे और उ-, उनके जजेस थे सुशांत, अ, सर है जो रेमो सर की टीम में है, then चांदनी है जो बड़े बड़े डांसर्स है।
इंडिया में होता था, हाँ। हाँ। ओके। अच्छा। डांसर्स होते हैं, हाँ।
हाँ, और तो वहाँ पे एपिसोड नाइन का मैं फर्स्ट विनर रहा था, जो वीडियो के ज़रिए आपका सिलेक्शन होना चाहिए एंड then पूरे इंडिया से वोटिंग होती है।
ओके। हम्म, हम्म।
सो वहाँ पे मैं फर्स्ट प्राइज़ लेके आया था।
हम्म, हम्म। ओके।
उसके बाद सेकंड बोले तो मैं जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, तो वहाँ पे भी एक कैंपेन होता है जो हर एक फील्ड के एक आर्ट फील्ड जो होते हैं, सिंगिंग हुआ, ड्रामा हुआ, Dance हुआ, हर एक फील्ड के एक एक आर्टिस्ट को प्रेजेंट करना होता है।
हम्म। ड्रामा हुआ। हम्म।
सो मुझे ये बहुत प्राउड फील होता है उस बात में, पूरे जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट में as a dancer, as a dance performer के तौर पे मुझे एक सिलेक्ट किया गया था और वहाँ पे पूरे कैंपेन में दस से बारह आर्टिस्ट थे जिसमें मैं थर्ड पोजीशन पे आया था।
ओके।
सो ये बीच अचीवमेंट रहा एज ए Dancer के तौर पे।
अच्छा, बिग अचीवमेंट रहा आपके लिए। हाँ, ओके, बहुत अच्छी बात है कि इतने अचीवमेंट लाए हैं आप, मेहनत तो है, आप इतनी मेहनत करते हैं।